नमस्कार, क्राइम स्टोरी में आपका स्वागत है। श्रद्धा निक्की की तरह अब पालघर में भी लिव इन पार्टनर का मर्डर, हत्या कर बेड में छिपाई प्रेमिका की लाश। पुलिस के मुताबिक 27 वर्षीय आरोपी हार्दिक शाह अपनी लिव इन पार्टनर Megha Dhan Singh Torvi के साथ नाला सोपारा में सीता सदन सोसाइटी में रहता था। दोनों ने कथित तौर पर अपने रियल एस्टेट एजेंट, मकान मालिक और अन्य पड़ोसियों को बताया था कि वो दोनों शादीशुदा है। फिलहाल पुलिस यह पता लगाने की कोशिश कर रही है युवती की हत्या कब की गई थी।
एक मर्डर केस यहाँ पे रजिस्टर हुई है तुलिंज पुलिस स्टेशन में। इसमें मृतक एक सैंतीस वर्षीय महिला है जिसका नाम मेघा है और जो एक हार्दिक शाह नाम के व्यक्ति के साथ एक पिछले करीबन एक महीने से किराए का रूम करके वहाँ पे रह रही थी।
महाराष्ट्र के पालघर स्थित नाला सोपारा में भी श्रद्धा वॉलकर और निक्की यादव हत्याकांड जैसी वारदात सामने आई
हार्दिक कुछ काम नहीं करता था, इसके इसके कारण उनमें हमेशा झगड़े होते थे। उसके बारे में पड़ोसियों ने भी शिकायत की थी। तो उस कारण से, वो झगड़े के कारण से हार्दिक ने मेघा का गुस्से में आकर उसका मर्डर किया और घर का सामान, उसकी लाश उसने बेड में, घर के बेड में छुपाई और बाकी का सामान उसने बहुत जल्दी में कुछ लोगों को बेच के वो पैसा लेके वो फरार हो गया था।
है, जहाँ एक शख्स अपने लिव इन पार्टनर की हत्या कर उसके शव को पलंग में छिपाकर फरार हो गया। तुलिंज पुलिस ने आरोपी को मंगलवार को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक 27 वर्षीय आरोपी हार्दिक शाह अपनी लिव इन पार्टनर Megha Dhan Singh Torvi के साथ नाला सोपारा में सीता सदन सोसाइटी में रहता
उसके बारे में हमने कुछ टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन किया, उससे हमें पता चला कि वो ट्रेन से जा रहा है। तो ट्रेन का लोकेशन लेके फिर हमने रेलवे पुलिस से मदद से उसको रास्ते में रेलवे पुलिस ने पकड़ लिया है और उसको ताबा लेने के लिए यहाँ से महाराष्ट्र से हमारी पुलिस स्टेशन की टीम और क्राइम ब्रांच की टीम रवाना हो गई है।
था। दोनों ने कथित तौर पर अपने रियल एस्टेट एजेंट, मकान मालिक और अन्य पड़ोसियों को बताया था कि वे शादीशुदा है। फिलहाल पुलिस यह पता लगाने की कोशिश कर रही है कि युवती की हत्या कब की गई थी। जानकारी के मुताबिक सोमवार को पुलिस को घटना की जानकारी पुलिस को दी गई। आरोपी फ्लैट छोड़कर मुंबई भाग चुका था, जहाँ से पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया और आगे की पूछताछ की जा रही है उससे। बताया जा रहा है कि आरोपी ने खुद कर्नाटक में रहने वाले मेघा की चाची को मैसेज किया और बताया कि उसने मेघा को मार डाला है, उसके शव को बेड के अंदर छिपा कर रखा है।
उसने यह भी दावा किया कि वह खुद भी आत्महत्या करके मरने वाला है। मैसेज पढ़कर मृतक युवती की चाची के पैरों तले जमीन खिसक गई और उन्होंने तत्काल इनकी जानकारी फ्लैट एजेंट को दी, जिसने पुलिस को घटना के बारे में बताया। सूचना मिलने पर पुलिस फ्लैट पर पहुंची और तलाशी शुरू की। इस दौरान पुलिस को बेड के अंदर से युवती के अवशेष मिले, जिन्हें पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने बताया गया है कि युवती की हत्या गला दबाकर हो गई थी।